साथियों, डिफेंस सेक्टर में भारत और अमेरिका की पार्टनरशिप को मेरी इस विजिट में एक नई ऊंचाई मिली है। कल जब मैंने कांग्रेस में इस बारे में बात की थी तो पूरे सदन में तालियों की गड़गड़ाहट रुकने का नाम नहीं ले रही थी, ये स्वागत हो रहा था। राष्ट्रपति बाइडन की दीर्घदृष्टि, फोरसाइटनेस, पूरा सदन उछल उछल करके बधाई दे रहा था कल। Bharat America defence partnership America के करीब करीब हर स्टेट के लोगों के साथ एक विशिष्ट प्रकार का नाता बना रहा है, एक मदद का नया एक आयाम खुल रहा है। एरिजोना में बनने वाले अपाचे हेलीकॉप्टर, जॉर्जिया के सी वन थर्टी के सुपर हरकुलिस, अलाबामा के M H sixty R helicopters, Washington और साउथ कैरोलिना के सिविलियन बोइंग एयरक्राफ्ट, पेंसिल्वेनिया के चिनुक हेलीकॉप्टर, ये भारत के साथ ही अमेरिका के डिफेंस और एरोस्पेस सेक्टर को भी मजबूती दे रहे हैं। Texas, New Mexico, North Dakota और अलास्का को भी भारत की तेजी से बढ़ती इकोनॉमी से मदद मिल रही है। टेक्सटाइल हो, फूड हो या फिर टूरिज्म, करीब करीब हर सेक्टर में भारत के एस्पिरेशंस अमेरिकी अर्थव्यवस्था को ताकत दे रही है। और मुझे एक बात की और खुशी है, भारत की कंपनियां भी अमेरिका में बिलियंस ऑफ डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट कर रही हैं। भारत की कंपनियां ग्लोबल बन रही हैं। New Jersey, Texas, New York, California, Georgia, Illinois, Michigan, यहां बड़ी संख्या में भारतीय कंपनियां ऑपरेट कर रही हैं। उसमें से कुछ महानुभाव यहां मौजूद भी है। इन सब का फायदा कि यहां की मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री अमेरिका के युवाओं को हो रहा है, अमेरिका के किसानों को हो रहा है।